हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे, जहां आज हम आपको बताएंगे कि क्या सच में maggi में सुअर की चर्बी यानी pig fat मिलाया जाता है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। अगर शुरू से बात करें तो Maggie स्विट्जरलैंड से ओरिजिनेट हुई थी, जिसे आज नेस्ले ओन करता है। Maggie को 1886 में जूलियस Maggie ने इन्वेंट किया था, जिन्होंने इससे पहले और भी कई सारे प्रोडक्ट्स का आविष्कार किया था। अगर बात करें इंडिया की तो नेस्ले ने 1947 में Maggie को इंडिया में लाया और 1983 में लॉन्च हुई Maggie आज हर साल नेस्ले की इनकम 1000 करोड़ से अधिक जनरेट करती है। Maggie का 2 मिनट नूडल्स वाला तरीका इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में बहुत ही अच्छे तरीके से काम किया और देखते ही देखते सभी के जीभ से इसका स्वाद हट ही नहीं रहा था। Maggie की मेकिंग प्रोसेस में व्हीट फ्लोर यानी मैदा, पाम ऑयल, कॉर्न स्टार्च, 10 से अधिक तरह के मसाले समेत और भी बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल होता है। इसमें किसी तरह के pig fat का यूज नहीं होता है। Maggie चिकन नूडल्स को छोड़कर इंडिया में बनने वाली सभी Maggie वेज होती है, यानी पूरी तरह से वेजिटेरियन होती है, यानी कि Maggie में किसी तरह की सुअर की चर्बी नहीं मिलाई जाती। तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा और ऐसी ही और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.